वेलकम टू दिस वीडियो आज का जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा सा LTE से हटके है आज हम 5G NR चैनल के बारे में डिसकस करेंगे देखिये मैंने ये तीन पार्ट की सिरीज रखी है पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 इसके अंदर तीन चैनल होते हैं लॉजिकल, ट्रांसपोर्ट और फिजिकल तो हर पार्ट में हम अलग अलग चैनल को डिसकस करेंगे डिटेल में तो अगर आपको LTE के चैनल आते हैं तो आपको 5G के चैनल समझने में कोई मुश्किल नहीं तो सबसे पहले आज हम डिसकस करेंगे लॉजिकल चैनल अब देखिए जो लॉजिकल चैनल है 5G नर के वो दो ग्रूप में डिवाइड होते हैं चैनल एंड ट्राफिक चैनल कंट्रोल मतलब जिस पर सिग्नलिंग जाती है ट्राफिक मतलब जिस पर उसके बाद आप डेटा भेज सकते हैं same like LTE, LTE में भी ऐसी होता था 5G में भी वैसा ही होता है बिल्कुल सेम है देखिए ये 5 चैनल है 5G के जो लॉजिकल चैनल में आते हैं BCCH, PCCH, CCCH, DCCH, DTCH ये 5 important चैनल है इसके अलावा लॉजिकल चैनल कोई नहीं होता 5G के अंदर अब देखिए BCCH है Broadcast Control Channel, Paging Control Channel, PCCH, Common Control Channel, CCCH, Dedicated Control Channel, DCCH and Dedicated Traffic Channel, DTCH तो ये हमारे 5 चैनल हैं जो की लॉजिकल चैनल में आते हैं अब हम इन्हें one by one discuss करेंगे कि इनके अंदर होता क्या क्या है अब देखिए सबसे पहले है BCCH, Broadcast of Control, Broadcast Control Channel, This is a Downlink Channel जो Broadcast होता है ये हमेशा Network करता है इसलिए ये Downlink Channel है Used for the Broadcast of System Information, अब देखिए Network को बहुत सारी System Information भेजने होती है सेपस में बहुत सारी उसके अंदर Cell Selection, Handover Parameters, Camping के लिए ये बहुत सारी Information उसके अंदर जाती है तो उसको Broadcast करता है हमारा Network, Network मतलब आप E-Note भी बोल सकते हैं, यहाँ पे G-Note भी बोल सकते हैं 5G के अंदर तो यह हमें Broadcast करता है, with the help of BCCA Channel, अब है PCC channel, Paging Control Channel, अब देखिए जब भी Network को find out करना होता है किसी device को तो वो Paging भेजता है तो उसके लिए यह channel use होता है PCCH, it can also be used to transfer of system information chain notification, अगर कोई system information में changes होते हैं, तो आप वो PCCH पे भेजेंगे and indication of ongoing PWS public warning system broadcast, अब किसी operator को suppose कुछ ऐसा हो जाता है कि उसको कुछ warnings आपके device पर भेज नहीं है, तो वो with the help of this channel वो आपको broadcast कर सकता है उसके बाद हमारा channel आता है CCCH, common control channel, this is used by device to establish or re-establish an RRC connection, अब देखिए LTE में RRC connection के मतलब यह होता है कि आपको resource ही चाहिए network से, तो आप उसको idle से connected mode में जाते हैं, अपने device को लेके जाते हैं, तो RRC connection use होता है, अब देखिए जो यह channel होता है, इसके अंदर srb0 use होता है, जो signaling radio barrier होता है, 0, वो use होता है, ccch channel के अंदर, common control channel के अंदर, इसी के help से आप RRC connection बनाते हैं, उसके बाद हमारा जो channel आता है, वो आता है, dcch, dedicated control channel, अब इसके अंदर क्या होता है, this is a two-way channel for the transfer of control information, when the device has an RRC connection, आपके पास RRC connection बन चुका है, जो यह common control channel है, इसके तुरू आप RRC connection बना देते हैं, SRB 0 की help से, उसके बाद, जब यह आपके पास बन जाता है, तो उसके बाद आप दूसरी RRC SRBs create कर दें, अब देखिए, आपने LTE में देखा हुगा, तीन SRB आपने सुना हुगा, SRB 0, 1 and 2, 5G के अंदर एक और SRB introduce करी गई है, SRB 3, तो वो dedicated control channel में use की जाती है, dcch, अब देखिए, जो SRB 1 है, वो खाली use की जाती है, आपको RRC messages को भेजने के लिए, जो SRB 2 है, वो खाली आपको use की जाती है, NAS messages को भेजने के लिए, और उसकी priority SRB 1 से कम होती है, और जो SRB 3 है, वो नई SRB introduce की गई है, this is from secondary RAN not and can be used to configure measurements, अब इसके अंदर कुछ और नई चीज़ आड़ हो गई है, 5G के अंदर के आप measurements को add कर सकते हो, MAC, RLC, PTCP and physical layer parameter as well as radio link failure parameters, ये 5G में ही add हुआ है, ये LTE में ये वाली SRB 3 थी नहीं, बस SRB 0, 1, 2 होता था, तीन SRBs होती थी, RRC के अंदर तो उसी से काम हो जाता था, लेकिन इनोंने SRB 3 introduce कर दिये की measurements और जो हमारी जो layers है, MAC, RLC, PTCP उसके parameters और radio link failures के parameter इसमें add कर दिये, इनोंने, उसके बाद हमारा ये last channel है, 5th channel जो कि है DTCH, dedicated traffic channel, इसके उपर data आप uplink और downlink में भेज सकते हैं, this is a point-to-point channel that may exist in the uplink और downlink, it is a part of DRB, data radio barrier assigned to a device, अब देखिए आपने SRB से आपने सुना होगा कि signaling के लिए use होता है, DRBs होते हैं data radio barrier जिसके उपर आप traffic भेजते हैं, dedicated traffic channel, DTCH, अब देखिए जो DRBs होते हैं, इसकी number होते हैं 1232 ये हो सकती हैं, आप एक साथ बहुत सारी DRBs बना सकते हैं और उस पर data भेज सकते हैं, तो ये UE और जो हमारा E node B या NG node B, E NG node B, G node B, ये कुछ नही नही terms इंटर्ड्यूज होई हैं 5G के अंदर, आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने सब के बारे में बताया हुआ है, तो ये 5 चैनल होते हैं logical चैनल के अंदर, तो इस वीडियो में हमने ये 5 चैनल discuss किये, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक जिरूर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकर इसी तरह की ओर वीडियो आपके mobile पर और आपके Gmail पर आपको notification मिलते रहे, thanks for watching this video.